हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं यश और आप देख रहे हैं NewsBreakfast चैनल। दोस्तों, आज के इस वीडियो में दिखाए गए सभी खबर आपके लिए महत्वपूर्ण है। आपको बता दें कि उनहत्तर हजार शिक्षक भर्ती के उम्मीदवारों को झटका लगा है, क्योंकि हाईकोर्ट ने लगाई परीक्षा परिणाम घोषित करने पर रोक। दोस्तों, यूपी में उनहत्तर हजार सहायक शिक्षक भर्ती परीक्षा के परिणामों का इंतजार कर रहे उम्मीदवारों के लिए झटका देने वाली खबर है। आपको बता दें कि परीक्षा के क्वालिफाइंग मार्क्स तय करने के यूपी सरकार के फैसले को हाईकोर्ट के लखनऊ बेंच के समक्ष चुनौती दी गई थी और इस मामले की शुक्रवार को सुनवाई के दौरान हाईकोर्ट ने 21 जनवरी तक शिक्षक भर्ती परिणाम घोषित करने पर रोक लगा दी है। और आपको बता दें कि अब इस मामले की सुनवाई 21 जनवरी को होगी। कर्मचारियों को आधार व मोबाइल संबंधित जानकारी अपडेट कराने के निर्देश। दोस्तों, अजमेर के कर्मचारी भविष्य निधि के समस्त अंशदाताओं व नियोक्ताओं को तत्काल सभी अंशदाता अपने यूएएन नंबर, अपने आधार कार्ड, Bank खाता व मोबाइल नंबर को अपडेट कराने के निर्देश दिए गए हैं। राकेश कुमार सहायक भविष्य निधि आयुक्त ने बताया है सभी पेंशन धारकों को भी अवगत कराया गया है कि तत्काल अपना डिजिटल जीवन प्रमाण पत्र अपनी Bank शाखा, ई मित्र कियोस्क या भविष्य निधि कार्यालय से कराना सुनिश्चित करें ताकि उनकी वर्ष 2019 में पेंशन बंद ना हो।
कि शाक।
किसानों के खाते में 15-15 हजार रुपए प्रति एकड़ डालेगी सरकार। दोस्तों, मोदी सरकार अपना अंतिम बजट पेश करने वाली है और ऐसे में ये माना जा रहा है कि ये चुनावी बजट भी हो सकता है। आपको बता दूं कि एक कार्यक्रम में वित्त मंत्री अरुण जेटली ने यह भी साफ कर दिया है कि इस बार सरकार का ध्यान किसानों पर होगा और ऐसे में खबर आ रही है कि मोदी सरकार की तरफ से किसानों को इनकम सपोर्ट के रूप में प्रति हेक्टेयर पंद्रह हजार रुपये दिए जा सकते हैं। बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह को हुई स्वाइन फ्लू, उन्हें एम्स में कराया गया भर्ती। दोस्तों, भारतीय जनता पार्टी के अध्यक्ष अमित शाह को स्वाइन फ्लू हो गया, जिसके बाद उन्हें दिल्ली के एम्स हॉस्पिटल में भर्ती कराया गया। उनसे मिलने मोदी समेत भारतीय जनता पार्टी के कई कार्यकर्ता पहुंचे एम्स। कल भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच खेले गए तीसरे वनडे को भारत ने सात विकेट से जीता। दोस्तों, कल भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच तीसरा वनडे खेला गया, जिसमें ऑस्ट्रेलिया ने पहले बल्लेबाजी करते हुए भारत को 231 रन का लक्ष्य दिया, जिसे भारतीय टीम ने सिर्फ तीन विकेट खोकर धोनी और केदार जाधव के शानदार 50 के बदौलत उनचास पॉइंट दो ओवरों में इस आंकड़े को पार कर लिया।
Subscribe my channel and press the bell icon.